Hello welcome back to new another video. मैं आशुतोष कुमार आ गया हूँ एक फिर न्यू वीडियो के साथ। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं, अगर आप बिहार राज्य से हैं और या फिर बिहार राज्य के नहीं हैं, अगर आप बिहार आना चाहते हैं, जैसे कि आपको पता होना चाहिए कि ये बिहार में अभी पंद्रह मई तक लॉकडाउन लग गया है, संपूर्ण लॉकडाउन यहाँ पे लग गया है। तो अगर आपको यहाँ पे ट्रैवल करना है तो किस प्रकार से आप ट्रैवल कर सकते हैं और इसी वीडियो में बताऊँगा कि किस प्रकार से आप ई पास के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों अभी तक आपने मिस्टर बिहारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप रेड बटन दबा के जो वीडियो के नीचे आपको दिख रहा होगा उसे दबा के सब्सक्राइब कर लेना है। साथ ही साथ दोस्तों इस वीडियो को भी एक लाइक जरूर करना है और अपने दोस्तों को भी ये वीडियो शेयर करना है ताकि वो भी ई पास का अप्लाई करके ई पास बना सके। तो दोस्तों ई पास बनाने के लिए सबसे पहले आपको बिहार का जो ऑफिशियल वेबसाइट है service online dot Bihar dot G O V dot in, यहाँ पे आ जाना है। यहाँ पे आने के बाद आपको जो यहाँ पे एक लॉगिन बटन दिख रहा है इस पे सिंपली लॉगिन करना है। जैसे ही आप यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक कीजिएगा, अगर आपका यहाँ फर्स्ट बार आप आ रहे हैं तो आपको पहले एक यहाँ पे आपको अकाउंट बनाना होगा। अगर आप पहले से यहाँ पे आपका अकाउंट है तो यहाँ पे आपको वो अकाउंट से लॉगिन कर लेना है। चलिए यहाँ पे मैं लॉगिन कर लेता हूँ। तो फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं मेरा जो है अकाउंट मैंने अभी लॉगिन कर लिया है। करने के बाद आपको यहाँ पे अप्लाई फॉर सर्विसेज पे क्लिक करना है। जैसे ही आप अप्लाई फॉर सर्विसेज पे क्लिक कीजिएगा, इसका जितना भी आ, सर्विस है, लिस्ट है, वो आपके सामने में आ जाएगा। आपको तो ई पास यहाँ पे बनाना है, तो यहाँ पे जो सर्च है यहाँ पे आपको सिंपली सर्च करना है ई पास। उसके बाद सर्च बटन पे क्लिक कर देना है। तो सबसे नीचे में आपको यहाँ पे दिख जाएगा कि ई पास का ऑप्शन कोविड नाइन्टीन के कारण जो ई पास बन रहा है, तो यहाँ पे उस पर जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आपको एक फॉर्म ओपन हो जाएगा। वो फॉर्म को आपको भरना है। चलिए किस प्रकार से भरना है वो देखते हैं। तो यहाँ पे मेरा फॉर्म जो है वो ओपन हो गया है। तो यहाँ पे आपको फर्स्ट में आपका नाम जो है वो आपको भरना है। यहाँ पे अपना आधार कार्ड के अनुसार अपना नाम भरना है, अपना पिताजी का नाम भरना है, उम्र भरना है, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और यहाँ पे आपका जो जेंडर है वो भरना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है कि यात्रा ई पास की वैधता दिनांक और समय से कम से कम तीस मिनट आगे की चुने। मतलब यही है कि आप जो भी यात्रा करने वाले हैं उसे आधे घंटे पहले का डेट चुने तभी यात्रा करें। और यात्रा का जो ई पास का कब तक आपका सीमा हो सकता है वो आपको यहाँ पे डालना है। तो अब जो है आप यात्रा कीजिएगा तो वो किससे कीजिएगा, तो वो यहाँ पे आपको डालना है वाहन का प्रकार, वाहन का निबंध संख्या, मतलब आपका हो गया गाड़ी का नंबर प्लेट का जो नंबर होता है वो डालना है। उसके बाद यात्रियों की संख्या ड्राइवर सही, जैसे कि आप कितना यात्री हैं वो आपको यहाँ पे एंटर करना है। उसके बाद संचालक का प्रकार जो आपका है जिला के भीतर करना है या फिर अंतर जिला या अंतर राज्य, जैसे कि आप बिहार राज्य से सपोज that मान के चलिए कि अगर आप बंगाल जा रहे हैं या फिर यूपी जा रहे हैं तो इस तरह से अगर जिला के भीतर में एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट करना है या फिर वही डिस्ट्रिक्ट से एक जगह से दूसरे जगह करना है तो यहाँ पे आपको डालना होगा। उसके बाद यात्रा का जो पर्पस है वो क्या है, व्यक्तिगत है, व्यापार है या जो भी है आपका, वो आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे जैसे आप यहाँ पे जो भी आपका यात्रा का पर्पस है तो वो आपको डालना है। जैसे यहाँ पे व्यक्तिगत पे आप क्लिक कीजिएगा तो आपको यहाँ पे पहले आपको यहाँ पे सारा, उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि बताया गया कि आप क्या कारण से आप जाना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पे स्वयं की शादी जो भी है आपका वो आपको यहाँ पे पर्पस डाल देना है। उसके बाद जो वाहन का पास होगा वो एक तरफा होगा या दो तरफा, मतलब जाने का होगा या फिर आने का भी होगा, तो दोनों साइड से होगा तो आप दो तरफा पे क्लिक कर सकते हैं, एक साइड से होगा तो एक तरफा। यहाँ पे आपको एक अपना फ़ोटो देना है पीएनजी साइज का, यहाँ पे आपको एक फ़ोटो देना है। उसके बाद आपको कहाँ से कहाँ जाना है तो वही आपको डालना है कि किस जगह अभी आप हैं वो एड्रेस आपको यहाँ पे डालना है। उसके बाद आपको कहाँ पे आपको जाना है, जैसे कि आ, आपको एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट में जाना है तो वो एड्रेस से वो एड्रेस तक डालना है। उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है घोषणा में कि क्या क्या घर या परिवार के किसी सदस्य पिछले तीन माह में विदेश यात्रा किए हैं, तो नहीं किए हैं तो आपको नो पे रहना देना, आपको कहीं क्लिक नहीं करना है। इसी प्रकार से आपको पूरा टर्म एंड कंडीशन पढ़ लेना है। उसके बाद आपको I agree पे क्लिक करके I agree पे क्लिक करके यहाँ पे कैप्चा डाल करके आपको सबमिट प्रोसेस पे क्लिक करना है। प्रोसेस पे क्लिक करने के बाद आपको एक रिसीविंग आ जाएगा। रिसीविंग आने के बाद आपका आधे से एक घंटे के अंदर ई पास बन जाएगा। तो दोस्तों बताइए कि वीडियो कैसा लगा। अगर वीडियो पसंद आया दोस्तों तो आप हमारे मिस्टर बिहारी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और आशा करता हूं कि आप एक ई पास बना लीजिएगा। अगर नहीं बना पाते हैं तो मैं आप हमें कमेंट कीजिए, मैं आपको दूसरा वीडियो बना कर दूंगा और कितना देर में ई पास आता है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।